नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने इस YouTube channel पे। दोस्तों मैं हूं AdvocateManjeet त्रिपाठी। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि DM की तरफ से पीसफुल पोजीशन होता क्या है। दोस्तों देखिए, यदि किसी व्यक्ति ने सिक्योर लोन लिया है, होम लोन लिया है और उसने उस होम लोन के एवज में अपनी कोई प्रॉपर्टी मॉर्गेज की है यानी बंधक रखी है, अब वह व्यक्ति अपने उस लोन को चुकाने में डिफ़ॉल्ट कर देता है, नब्बे दिनों तक वह पैसा नहीं चुकाता है, ईएमआई नहीं देता है, तो बैंक उसको लीगल नोटिस भेजने लगती है और उसका अकाउंट एनपीए कैटेगरी में चला जाता है। अब इसमें बात आती है कि जब अकाउंट एनपीए हो जाता है तो बैंकों की तरफ से उस कर्जदार के ऊपर प्रेशर्स बनाए जाने लगते हैं और उसको रिमाइंडर नोटिस और उसके बाद तेरह दो की नोटिस जो कि डिमांड नोटिस होती है उसको भेजा जाता है। उसके बाद जो सिक्सटी डेज़ का समय बीत जाता है तो फिर उसको तेरह चार की नोटिस भेजी जाती है जो कि पोजीशन के लिए सिंबॉलिक पोजीशन की नोटिस होती है। तो इसमें भी अगर वह बोरोवर है जो अपना पैसा नहीं दे रहा है बैंक को, यानी कि जो बैंक का लोन है वो नहीं चुका रहा है, तो बैंक उसके खिलाफ सरफेसी एक्ट में कार्रवाई करने के लिए मजबूर हो जाती है। तो इसी सरफेसी एक्ट के अंतर्गत एक पीसफुल पोजीशन होता है जो कि DM की तरफ से होता है। तो यही लोग सोचते हैं कि ये पीसफुल पोजीशन क्या होता है और इसमें कितने दिन का समय मिलता है। क्या DM तुरंत आकर के हमारे प्रॉपर्टी से हमको बेदखल कर सकते हैं? मान लीजिए कि हमारा रेसिडेंस है और उसी को हमने गिरवी रख करके होम लोन लिया था और हमने अपना पैसा नहीं चुकाया है कोविड के वजह से, तो क्या DM फोर्स के साथ आएंगे और हमें हमारे घर से बाहर निकाल सकते हैं? क्या DM हमारी बात सुनेंगे या नहीं सुनेंगे? तो इन्हीं बातों को लेकर के आज हम लोग चर्चा करेंगे। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखिएगा। अगर आपने लोन लिया है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही काम की है। इसको पूरा स्टेप बाय स्टेप देखिएगा, आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। बहुत सारे लोग इसी बात को लेकर के चिंता में रहते हैं। तो दोस्तों चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन दबा के ऑल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिएगा, ताकि जब भी इस चैनल पर कोई वीडियो अपलोड हो तो उसके नोटिफिकेशन की जानकारी सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए दोस्तों देर नहीं करते हैं, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों देखिए, यदि आपने भी या किसी अन्य व्यक्ति ने किसी भी बैंक से सिक्योर लोन लिया है और वह नब्बे दिनों तक डिफ़ॉल्ट कर देता है और अपना लोन नहीं चुकाता है, तो बैंक उसके अकाउंट को नॉन परफॉर्मिंग एसेट के रूप में घोषित करती है, जिसको कहते हैं एनपीए। एनपीए होने के बाद बैंक उस कस्टमर के ऊपर, यानी कि जो बोरोवर है उसके ऊपर वह मेंटली रूप से और लीगली रूप से प्रेशराइज करना उसको शुरू कर देती है। पहले तो रिमाइंडर नोटिस, कॉल्स और रिकवरी एजेंट के माध्यम से उसको परेशान किया जाता है। रिकवरी के लिए उसके पास लोगों को भेजा जाता है।
अगर व्यक्ति फिर भी पैसा नहीं देता है, बोरोवर फिर भी अपना पैसा बैंक में जमा नहीं करता, यानी जो लोन है उसको रीपेमेंट नहीं करता है, तो बैंक मजबूरन उसके खिलाफ सरफेसी अधिनियम के अंतर्गत कार्रवाई करने लगती है, जिसमें कि लीगल नोटिस होती है तेरह दो की और तेरह चार की जो नोटिस होती है। तेरह दो की नोटिस में उसको पैसा मांगा जाता है, डिमांड किया जाता है कि आपका इतना आउटस्टैंडिंग है, आप साठ दिनों के अंदर भर के अपने अकाउंट को रेगुलर करवा लें या फिर अपना अकाउंट क्लोज कर लें। लेकिन फिर भी वह बोरोवर अपना पैसा नहीं देता है, यानी कि जो लोन है वह पैसा बैंक को वापस नहीं करता है, तो बैंक उसको तेरह चार की नोटिस साठ दिनों के बाद भेज देती है। अब तेरह चार की जो नोटिस होती है वो सिंबॉलिक पोजीशन की नोटिस होती है। इसमें जो बैंक होता है वो कहता है कि हम आपकी प्रॉपर्टी को सिंबॉलिक रूप से अपने कब्जे में ले ले रहे हैं। अब इसमें उसके पास तीस दिन का समय होता है। उस सिंबॉलिक पोजीशन के नोटिस के बाद भी बैंक को वो पैसा दे करके, जो बोरोवर है वो पैसा दे करके अपना जो अकाउंट है उसको या तो सेटल कर सकता है या क्लोज कर सकता है या फिर अपने अकाउंट को रेगुलर कर सकता है। लेकिन तेरह चार की नोटिस आने के बाद भी अगर वो बोरोवर नहीं चेतता है, वो कहता है कि कोई बात नहीं, हम देख लेंगे जो भी होगा, तो इसमें उसको फिर बैंक डीएम के पास जाती है और वहाँ से एक पोजीशन की नोटिस वहाँ से भेजवाती है। तो यही जो पोजीशन की नोटिस होती है Section 14 sarfaesi act 2002 के अंतर्गत, यही होता है कि डीएम के यहाँ से जो नोटिस आती है वो चिपका दिया जाता है बोरोवर के गेट पे या फिर जो भी प्रॉपर्टी बंधक रखी गई है उसी प्रॉपर्टी पे। अब वहाँ पे लिखा होता है कि दो दिनों के अंदर आपको अड़तालीस घंटे का मोहलत दिया जाता है कि अब डीएम आएंगे और यहाँ पे पीसफुल पोजीशन लेंगे। तो देखिए, पीसफुल पोजीशन जो टर्म है उसका मतलब यह होता है कि वह बिना किसी हिंसा के, बिना किसी वायलेंस के आपको घर से बाहर निकालने के लिए वो कह सकते हैं। कभी-कभी जोर ज़बरदस्ती भी अपनाना पड़ता है। तो पहले तो वो आपसे आग्रह करेंगे कि आप 48 घंटे के अंदर ही उस रेसिडेंट को या फिर उस प्रॉपर्टी को खाली कर दीजिए जो कि बैंक के पास बंधक रखी गई है। अगर व्यक्ति वह घर 48 घंटे के अंदर में खाली नहीं करता है तो फिर डीएम को मजबूरन फोर्स बल का इस्तेमाल करना पड़ता है और फिर उनको ज़बरदस्ती उस घर से बाहर निकलना पड़ निकालना पड़ता है। तो यही पीसफुल पोजीशन का मतलब होता है। बैंक डीएम से कहती है कि आप हमारे साथ चलिए और उनको कहिए जो बोरोवर है वो अपने घर को खाली कर दे या उस प्रॉपर्टी को खाली कर दे जिस प्रॉपर्टी को उसने हमारे यहाँ यानी बैंक के पास बंधक रखी है। तो इस पीसफुल पोजीशन की अगर आपको ऐसा लगता है कि आपका वो एक घर है जिसमें आप रह रहे हैं और उसी को आपने बंधक रख करके लोन लिया हुआ है और आप पैसा नहीं दिए हैं, तो वो घर आपके हाथ से चला जाएगा जिसमें आपकी फैमिली रहती है, छोटे-छोटे बच्चे रहते हैं, तो आप डीएम से वहाँ पे उनके यहाँ जा कर के एक एप्लीकेशन लिख करके प्रार्थना कर सकते हैं कि सर हमें हफ्ते का, एक हफ्ते का एक महीने का या पंद्रह दिन का आप हमें मोहलत दें कि हम वैकल्पिक रूप से कोई दूसरा घर रेंट पे या किराए पे देख लें, ताकि हमें कोई दिक्कत ना हो। कभी-कभी ऐसा होता है कि 48 घंटे बीतने के बाद भी वो बॉरोवर उस प्रॉपर्टी को खाली नहीं करता है, तो ज़बरदस्ती उसको घर से बाहर निकाल दिया जाता है। तो ऐसे में उस बॉरोवर का उस पूरे सोसाइटी के सामने उसकी बेइज्जती हो जाती है। तो इसी डर से बॉरोवर चाहे तो डीएम के यहाँ जा कर के एक अर्जी दाखिल कर सकता है, एक प्रार्थना पत्र दे करके कुछ समय मोहलत मांग सकता है, लेकिन यह समय आपको एक महीने से ज़्यादा नहीं मिल सकता है। तो आपको भी अगर ऐसा लगता है कि डीएम आपके घर पे आएंगे उसको खाली कराने के लिए किसी भी समय आ सकते हैं, तो आप डीएम के यहाँ जा कर के एक प्रार्थना पत्र दे करके उनसे आप मदद के लिए गुहार लगा सकते हैं। तो यहाँ पे आपको मदद हो सकती है पंद्रह दिन की, एक हफ्ते की या एक महीने की। एक महीने से ज़्यादा आपको समय नहीं मिलेगा। तो दोस्तों यही होता है पीसफुल पोजीशन। और इसी पीसफुल पोजीशन में आपको कैसे समय मिले, आप इस तरीके से, जिस तरीके से मैंने आपको बताया है, आप डीएम से जा कर के आप समय मांग सकते हैं। तो दोस्तों यदि आपने भी किसी बैंक से लोन लिया है, सरफेसी अधिनियम के अंतर्गत बैंक आपके ऊपर कार्रवाई कर रही है और आप चाहते हैं कि आपको लीगल एडवाइस मिले, तो आप स्क्रीन पे दिए हुए नंबर से संपर्क कर सकते हैं और घर बैठे ही अपने लिए एक लीगल एडवाइस ले सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट ज़रूर प्रदान करिएगा। Thank you so much. जय हिंद दोस्तों।